दोस्तों नमस्कार, सब्दर जंग टॉम डेली का बहुत ही फेमस जगा है और साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ कि सब्दर जंग के बारे में क्या interesting fact है तो दोस्तों डेली में सब्दर जंग hospital, सब्दर जंग air strip बननी हुई है तो चलिए जानते हैं क्या है इंट्रेस्टिंग फैंक अबाउट सब्दर जंग और देखते हैं सब्दर जंग टॉम क्या है क्या सा दिखाई देता है तो दोस्तों नमस्कार मेरा नाम है सुनील इस समय मैं खड़ा हूँ देली के जोर बाग मेट्रो स्टेशन के बाहर और तकरीबन यहां से 200 मीटर आँगे हम देखेंगे सब्दर जंग टॉम यानि की मगबरे को यह है डेली का अरविंदो मार्ग साथी साथ में जो फ्रेंट में सीधे सामने आप देख रहे हैं वह है लोधी रोड और तकरीबन 200 मीटर आँगे चलकर अब हम देखेंगे सब्दर जंग टॉम को और साथी साथ बता दू मैं आपको यही से बहुत नजदिक लोधी गार्डन भी है जो बहुत ही अच्छा टूरिश ट्रेक्शन का पॉइंट है यह है में गेट इंट्रेंज ओप सब्दर जंग टॉम तो यह है सब्दर जंग टॉम के में गेट की एंटरी साथी साथ मैं बता दू कि इसमें एंट्री लेने के लिए आपको अर्कलोजिकल सरवे ओफ इंडिया की साइड में जाकर आपको पेमेंट करनी होती है जिससे आपको एक टिकेट मिलेगा और इसी तरह दहली के सभी टूरिस्ट प्लेसों में आप जाकर टिकेट लेना पड़ेगा जो कमपल्सरी है और देख सकते हैं मेंगेट इंट्रेंस का जो आर्किट्रक्चर है वो किस तरीके से भव्वे है और यह है यहां की एक लाइबरेजी जो यहां के रिकॉर्ड बगएरा मेंटेन करती है तो मेंन के टिंट्रेंज से अंदर होते ही आप देख सकते हैं किस तरीकी भव्वे सम्थिंग सम्थिंग ताज महल के सेफ में और बोला जाता है कि हुमायू टॉम से भी मिलता जूलता है ये शेप इस तरीके से कितना भव्य दिखाई दे रहा है सब्दर जंग टॉम का मगवरा तो दोश्तों इस तरीके से अब हम इसकी और आंगे बढ़ते हुए में गेट से एंट्री लेने के बाद हम देख सकते हैं कि पूर्वी पश्चमी और उत्री ओर हमें मोती महल जंगली महल और बातसाही पसंद पवेलियन बने हुए दिखाई देंगे जो हम इस वीडियो के कुछ आंगे देखेंगे तो चलिए चलते हैं देखते हैं किस तरीके से यह टॉम है बेसिकली हम अगर यहां पर देखेंगे तो इसके नीचे के सारे गेट बंध है जो बहुत ही समय से बंध है और जो मगवरा है वो इसके उपर बनाया गया है तो दे के लिए रिलीज करती हैं तो दोस्तों इसको सुजाउद दौला जो सब्दर जंग का बेटा था उसने मुगल समराज से परमीशन लेने के बाद इसको बनाया था और देख सकते हैं कि मैं यहां पर मैं अपनी फोटो को किस तरीखे से ले रहा हूँ तो दोस्तों में बिल्डिंग के आप देख सकते हैं बाएं दाएं और आपको बादसाही पसंद पवेलियान जंगली महल और मोती बहल की बिल्डिंगें दिखाई दे रही है जो और गार्डन यहां का दिखाई दे रहा है कितना मनमोहक तरीके से यहां पर अट्रेक्शन का पॉइंट है और लोग यहां पर आके बहुत अच्छा फिल करते हैं तो में बिल्डिंग के में इंट्रेंस पे आप देख सकते हैं यह है वह मकबरा जिसे सब्दर्धन का मोरा कहा जाता है और साथ ही साथ उसके अपोजेट साइड में आप देखोगे यह है बात्साहे पसंद पवेलियन और यह है बिल्डिंग के बैक साइड का नजारा जो इस तरीके से दिखाई देता है और इस समय मैं आचुका हूँ नीचे और चलिए चलते हैं अब देखते हैं इस बिल्डिंग के जो बॉर्डर है बाउन्डरी है उसको और नजदीक से देखेंगे हम के किस तरह है मोती महल जंगली महल और बात्साहे पवेलियन बॉर्डर पे बनाया गया है और किस तरीके का यहां पे न जा रहा है तो चलिए दोस्तों चलते हैं और मैं बताता हूँ आपको यहां की स्टोरी दोस्तों यह जो सब्दर जंग है यह इरान मतलब एक समय में फारस बोला जाता था तो फारस के निसानपुर गाउं के खोराशन जो एरिया है वहां पे उसका जन्म हुआ था सब्दर जंग का और 1708 में इसका जन्म हुआ था 37 मैं बता दूँ कि यह एक माइगरेंड थे जो वहां से पलायन अपने आपको छोड़ के क्योंकि यह जो मुगल समराज जहें इंडिया का वो इनके रिलेटेव थे तो वो नो ने यहां पे इंडिया पे आ गए और वहां से आने के बाद अवद के नवाब के रूप में काम करने के बाद उसे दली में वजीरे आजम 1748-1753 तक मुगल समराज का कारभाल समाला और अपनी सक्तियों को हुई प्रभावी ढंग से समाला और बाद में इनका प्रभाव अधिक हो जाने के कारण इसे सत्ता से बेदखल किया गया और 1753 में ही इसकी फिर मित्तियों हो गई बाद में मुगल समराज से परमीशन लेने के बाद इनकी पुत्र सुजाओ दौला ने उनकी लिए यहाँ पर मगवरा बनाने की पेस कसी जिसे मुगल समराज ने दिया तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो वीडियो अच्छा लगा हो तो फ्लीज लाइक सेर एंड सब्सक्राइब करें मैं हूँ आपका दोस सुनेल जंगेला थैंक यू फर वाचिंग द झाल